हाँ जी, वेलकम बैक गाइस। कई बार आपने किसी ब्रांड या कंपनी के व्हाट्सएप नंबर के ऊपर मैसेज किया होगा और आपने देखा होगा कि वहां से जो आपको रिप्लाई आता है ना, वो एक तरीके का मैनुअल रिप्लाई या कोई ह्यूमन आपको रिप्लाई नहीं कर रहा होता है, बल्कि एक चैटबॉट जो है वो आपको रिप्लाई कर रहा होता है। आज के इस पर्टिकुलर वीडियो में हम लोग इसी चीज़ को समझने की कोशिश करेंगे किस तरीके से हम लोग अपने व्हाट्सएप के लिए चैटबॉट जो है उसको क्रिएट कर सकते हैं। गाइस, जब मैं व्हाट्सएप के लिए चैटबॉट की बात कर रहा हूं तो बेसिकली इस टाइप के चैटबॉट्स आपके whatsapp API वाला जो आपका नंबर होता है उसके ऊपर जो है वो डिप्लॉय होते हैं। अगर आपको ये नहीं पता है कि whatsapp API क्या होती है, किस तरीके से आप whatsapp API को प्रोक्योर कर सकते हैं, तो उसके लिए मैंने सेपरेट जो है वीडियो बनाया हुआ है जहां पर आपको पता चले किस तरीके से आप फ्री में whatsapp API जो है वो ले सकते हैं। कई बार आपने ऐसा भी देखा होगा कि आप फेसबुक को स्क्रॉल कर रहे हो, वहां पर आपको कोई एक ऐड दिखता है और उसमें लिखा होता है send WhatsApp message as a call to action, और आप जब उस ऐड के साथ इंटरेक्ट करते हैं, उस Facebook Ads के साथ इंटरेक्ट करते हैं, तो बेसिकली आप उस कंपनी के या जो भी ऐड चला रहा है उसके जो व्हाट्सएप नंबर है उसके ऊपर रिडायरेक्ट हो जाते हैं, व्हाट्सएप ऐप के अंदर रिडायरेक्ट हो जाते हैं बेसिकली, और वहां पर भी जो कम्युनिकेशन हो रहा होता है वो कोई ह्यूमन नहीं कर रहा होता है, बल्कि एक चैटबॉट जो है वो कम्युनिकेशन कर रहा होता है। तो किस तरीके से अगर आप अपने बिजनेस के लिए एड्स रन करते हैं और आप चाहते हैं कि एड्स के साथ इंटरेक्ट करने के बाद पर्सन सीधा जो है वो मेरे whatsapp API के ऊपर जो चैटबॉट डिप्लॉयड है उस चैटबॉट की मदद से जो है वो कम्युनिकेशन को करे और सारी चीज़ें जो है वो ऑटोमेटेड हो सकें, तो इन सभी चीज़ों को कवर करने की कोशिश करेंगे हम लोग आज के इस पर्टिकुलर वीडियो के अंदर। सो गाइस, यहाँ पर जो हम लोग चैटबॉट बनाने वाले हैं बेसिकली वो हम लोग यूज करेंगे AiSensy के प्लेटफॉर्म को, और वहां से हम लोग जो चैटबॉट है उसको क्रिएट करने की कोशिश करेंगे। और साथ ही साथ मैं बिजनेस सिनेरियो कुछ इस तरीके से मान के चलता हूं कि आप एक कोचिंग ओनर हैं और आप जो है अपना एक एड रन कर रहे हैं फेसबुक के ऊपर, और अगर कोई पर्सन आपके एड के साथ इंटरेक्ट करता है तो किस तरीके से वहां से फिर वो सीधे-सीधे आपके व्हाट्सएप नंबर के ऊपर आ जाएगा और वहां पर जो चैटबॉट है उसके थ्रू सारे जो कम्युनिकेशंस हैं ऑटोमेटेड वे में वो प्रोसेस होंगे। सो, जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हो आपको एक फ्लो टाइप का दिख रहा है। This is basically the chatbot जिसकी मैं बात कर रहा हूँ आपसे, राइट। बट अगर मैं यहाँ पर सबसे पहले आपको दिखाऊं कि ये चैटबॉट का जो फ्लो है जो हम लोगों ने बनाया हुआ है ये किस तरीके से स्टार्ट होगा, तो आप देख सकते हैं फ्लो के स्टार्ट होने में तीन जो डिफरेंट डिफरेंट इंटेंट है उनको कवर किया गया है। मतलब अगर कोई भी पर्सन कुछ स्पेसिफिक कीवर्ड्स आपके whatsapp API वाले नंबर के ऊपर जाकर मैसेज करता है, in that particular case also this flow will start, या ये जो हमारा चैटबॉट है ये ट्रिगर हो जाएगा, चैटबॉट जो है वो स्टार्ट हो जाएगा। एक तरीके से आप इसको ऐसे समझ सकते हैं, right. So we can put our keywords over here. Let's say अगर मैं चाहता हूँ डेमो क्लास कुछ इस टाइप से कीवर्ड मैं रखना चाहता हूँ, या इसके जैसे और भी मैं कीवर्ड्स रखना चाहता हूँ, तो I can put those keywords over here और उसके बेसिस पर जो है वो हमारा चैटबॉट स्टार्ट हो जाएगा अगर कोई पर्सन वो कीवर्ड्स को एंटर करता है, राइट। इसके अलावा हमारे पास दूसरा ऑप्शन जो है to start the flow of our WhatsApp chatbot, that is basically choosing the template. Let's say आपने पहले अपने whatsapp API नंबर के थ्रू कुछ मैसेजेस को ब्रॉडकास्ट किया हुआ था और उन मैसेजेस के नीचे आपने कुछ बटन्स या कॉल टू एक्शंस को आपने मेंशन किया हुआ था। तो अगर आप ये चाहते हैं कि जिन लोगों को मैंने वो मैसेज ब्रॉडकास्ट किया था, अगर वो हमारे मैसेज के नीचे जो बटन्स वगैरह दिए उनके साथ इंटरेक्ट कर रहे हैं, तो उस इंटरेक्शन के बेसिस पे if you want to trigger this chatbot वो भी आप कर सकते हैं। देखिए ये जो चैटबॉट है ये फ्लो तो आप बनाकर रख लेंगे, बट जरूरी नहीं है ना कि हर सिचुएशन में आप इसी चैटबॉट को जो है वो डिप्लॉय करना चाह रहे हैं या इसी चैटबॉट को आप एक्शन में लाना चाह रहे हैं। हो सकता है आपने दो तीन चार डिफरेंट डिफरेंट चैटबॉट्स बना रखे हो जो डिफरेंट डिफरेंट सिनेरियोज के लिए। तो बेसिकली जो फ्लो स्टार्ट करने की कंडीशन है that is basically deciding the scenario कि कब ये चैटबॉट हमारा स्टार्ट होगा। सो टेम्पलेट चूज करने के लिए you have the option, simply आप सेलेक्ट करेंगे और जो भी आपकी मैसेजेस टेम्पलेट्स पहले से बनी हुई है उनमें से आप किसी भी मैसेज टेम्पलेट को सेलेक्ट कर सकते हैं। तो ये दो तरीके हो गए। सो थर्ड ऑप्शन जहां पर जो आपका चैटबॉट है वो स्टार्ट हो जाएगा इस बेसिकली अगर आपने कोई click to WhatsApp ads run कर रखे हैं, आपने अपने एड्स मैनेजर के थ्रू, Facebook Ads मैनेजर के थ्रू कोई ऐड आपने चला रखा है जिसके ऊपर कोई क्लिक करता है तो वो आपके व्हाट्सएप नंबर के ऊपर रिडायरेक्ट हो जाता है और वो वाला व्हाट्सएप नंबर आपका whatsapp API का नंबर है। तो इस सिचुएशन में अगर आप ये चाहते हैं कि उस ऐड के कॉल टू एक्शन पे या क्लिक टू व्हाट्सएप के ऊपर जब भी कोई पर्सन क्लिक करे सीधे सीधे ये वाला जो चैटबॉट है हमारा ये ट्रिगर हो जाए और ये फिर फर्दर जो कम्युनिकेशन है वो इस चैटबॉट के थ्रू हो। अब यहाँ पर क्योंकि मैं AiSensy प्लेटफॉर्म को यूज कर रहा हूँ तो आपको इनिशियली AiSensy को और आपका जो Facebook Ads का प्लेटफॉर्म है उसको आपको कनेक्ट करना पड़ेगा सो that जो भी आपके रनिंग एड्स हैं उनको आप यहाँ पर सेलेक्ट कर पाए। AiSensy के अंदर आपको एक और ऑप्शन मिलता है कि आप click to WhatsApp ads directly यहाँ से भी रन कर सकते हैं, बट अभी के लिए मैं ये सिनेरियो मान के चल रहा हूं कि अगर आपको आपका एग्जिस्टिंग एड अकाउंट जो है वो उसमें कनेक्ट करना है और वहां पर जो एड्स आपके रन हो रहे हैं उनके बेसिस पे आपको यहाँ पर सिलेक्शन करना है। तो इनिशियली हम लोग क्या बात कर रहे हैं कि आखिर ये जो हमारा चैटबॉट है ये ट्रिगर कैसे होगा, ये स्टार्ट कैसे होगा, राइट। सो आपको सिंपली मेटा एड्स के ऊपर जाना है, आप यहाँ पर आ जाएंगे मेटा एड्स के ऊपर और यहाँ पर सेटअप के ऊपर जाएंगे आप। सो ऑलरेडी यहाँ पर एक एड अकाउंट जो है वो कनेक्टेड है, बट आपको क्या करना है, सो यहाँ पर आपको अपना फेसबुक कनेक्ट कर लेना है, आपको अपना एड अकाउंट जो है वो सेलेक्ट कर लेना है, आपको अपना पेज सेलेक्ट कर लेना है और आपको जो यहाँ पर व्हाट्सएप नंबर है, जो आपका whatsapp API वाला जो नंबर है वो आपको यहाँ पर मेंशन कर देना। वैसे ये बाय डिफॉल्ट यहाँ पर पिक कर लेगा, अगर नहीं पिक कर रहा है तो आप मैनुअली जाकर उसको मेंशन कर दें। यहीं से आपके क्लिक टू Whatsapp Ads भी रन होते हैं, आप क्रिएट करेंगे ऐड तो यहाँ से आप अपने क्लिक टू Whatsapp Ads भी बना सकते हैं जो बाद में आप अपने एड्स मैनेजर के अंदर देख सकते हैं। बट मैं थोड़ा सा यहाँ पर रिवर्स चीज की बात कर रहा हूं कि आपको पहले से एड्स मैनेजर जो है आपका उसको कनेक्ट कर लेना है and when you will come back to ads manager और इसको सिंक करेंगे, एक तरीके से रिफ्रेश करेंगे तो यू will see कि जितने भी आपके जो एड्स चल रहे हैं वो यहाँ पर आपको दिख जाएंगे। Now based on the interaction of these ads you can basically initiate your chatbot, right. So ये सेटअप हो जाएगा। It is very simple to setup. Ads manager को आपको सिंक कर देना है, रिफ्रेश कर देना है, उसके बाद you will come back to flows. और बट जैसा मैंने आपको बताया हमने एक ऑलरेडी जो फ्लो है वो बना के रखा है, मैं इसको क्विकली एडिट करता हूं यहां से। एंड अगेन जब आप यहां पर फ्लो को अपने स्टार्ट करेंगे you have the option of selecting the Facebook ads. वो आपका जो भी एड है वो आपको सेलेक्ट कर लेना है, बिल्कुल वैसे ही जैसे हम लोगों ने यहां पर सेलेक्ट किया। तो जो भी हमारे एड में जो भी प्राइमरी टेक्स्ट था, जो भी कॉल टू एक्शन था, जो भी हमारा लिंक वगैरह यहाँ पर मेंशन था वो सारी की सारी चीजें हमारी एग्जैक्टली यहाँ पर आ रही हैं। अब यहाँ पर हमारे एक तरीके से तीन ऐसे पॉइंट्स डिफाइन हो गए हैं जो बेसिकली हमारे चैटबॉट को इनिशिएट करेंगे, स्टार्ट करेंगे। तो जैसे ही हमारा चैटबॉट स्टार्ट होगा, ट्रिगर होगा, जो सबसे पहला मैसेज है वो इस तरीके से जाएगा, हाय, और यहाँ पर फिर हम लोग फर्स्ट नेम को डायनेमिकली जो है वो पिक कर रहे हैं। यहाँ से डायनेमिकली हमारा फर्स्ट नेम उठ के आ जाएगा। एंड मैंने एक मैसेज डाला हुआ है, welcome to ABC coaching, please choose an option from the below to proceed further. So ये वाला जो कार्ड आप यहाँ पर देख रहे हो, this is basically message plus buttons. जब आप इसको सेलेक्ट करने जाएंगे, जैसे इस तरीके से, जैसे यहाँ से आप इसको सेलेक्ट करते हैं तो you have the option of text plus button. This is something जो हम लोगों ने यहाँ पर सेलेक्ट किया हुआ है, टेक्स्ट प्लस बटन को। तो आपको सिंपली यहाँ पर टेक्स्ट मेंशन करना है और कुछ आपके जो बटन्स है वो आपको डिफाइन करना है। जैसे हमने कर रखा है know about ABC coaching, the courses which are available and talk to counsellor. This is again a very interesting thing. अभी मैं आपको बताता हूँ ये कैसे काम करती है। So you can also click on this preview button, तो आपको एग्जैक्टली यहाँ पर दिख जाएगा कि किस तरीके का आपका जो मैसेज है वो दिखाई देगा। तो जैसे ही आपका चैटबॉट इनिशिएट होगा, this is the first thing that is going to appear, hi first name, welcome to ABC coaching, और इस तरीके से फिर यहाँ पर आपको बटन्स दिखाई देंगे। So based on the interaction on these buttons, flow के अंदर जो फर्दर आपने चीजें डिफाइन करी है वो आपको शो होना शुरू हो जाएंगी, राइट। सो यहाँ पर जैसे आप देख सकते हो, इसके बाद अगर कोई नो अबाउट एबीसी करता है तो यहाँ पर हम लोगों ने एक और जो कार्ड है उसका इस्तेमाल किया हुआ है यहाँ पर, that is basically यहाँ पर अगर आप आएंगे तो this is media plus जो हमारे बटन्स हैं वो हम लोगों ने यूज किया हुआ है। So what we can do is आप यहाँ पर एडिट कर सकते हैं, you can use any images. जैसे मैं इसको सेलेक्ट कर लेता हूँ, right. So this is basically the media, media के साथ कुछ डिस्क्रिप्शन है, and then we have the button. So if anyone want to know about our coaching, हमने एक छोटा सा ब्रीफ सा उनको जो इंट्रोडक्शन टाइप का है वो यहाँ पर दे रखा है। I can also give them PDF and all. यहाँ पर अगर हम उनको कुछ फाइल या ऑडियो वगैरह भी देना चाहते थे तो वो भी हम यहाँ पर दे सकते थे, बट फॉर नाउ हमने यहाँ पर एक इमेज जो है वो लगा रखी है और इमेज के साथ साथ हमने यहाँ पर एक छोटा सा कॉन्टेंट जो है वो मेंशन किया, and then we have another two buttons over here, right. यहाँ पर जो आप देख रहे हो, जो हमारा सेकंड वाला बटन था कोर्सेज अवेलेबल, उसको हम लोग लेकर जा रहे हैं इस वाले सेक्शन के ऊपर, और यहाँ पर हम लोगों ने डिफाइन किया है मैसेज लिस्ट, राइट। अगर आपको इसको समझना है तो जैसे मैं आपको दिखाऊं, यहाँ पर अगर आप जाएंगे तो लिस्ट मैसेज जो आपको यहाँ पर देखने को मिल रहा है, this is the list message. तो यहाँ पर एक सिंपल हेडर है, then there are some message, और उसके बाद हमारे जो डिफरेंट डिफरेंट कोर्सेज हैं वो यहाँ पर हमने मेंशन किए हुए हैं। जैसे 14 डेज आइल्स का कोर्स है यहाँ पर, ठीक है, 1 मंथ का आइल्स का कोर्स है, ग्रूमिंग के कोर्सेज हैं, if there is any customized course which people are looking for, उसका हमने ऑप्शन यहाँ पर दे रखा है। So we have given different options और based on the interactions on these different list फिर फर्दर जो चीजें हैं वो होंगी। बट यहाँ पर जैसे मैंने आपको बताया कि कोर्सेज अवेलेबल का जो ये बटन है, it should also connect to this, right. ये हमने पहले नहीं कनेक्ट किया था, so that I can show you. इसको भी हमें यहाँ पर इससे कनेक्ट करना है, ये जो हमारी लिस्ट बनी हुई है। Now we have another option which is talk to counsellor. देखिए टॉक टू काउंसलर का मतलब ये होता है कि जो सामने वाला पर्सन है जिसको ये मैसेज गया, they don't want to see any options उनको सीधे सीधे ना किसी ना किसी काउंसलर से कनेक्ट करना है, तो इंटरवेंशन बीच में होना चाहिए। So for that we have a pre build option over here. जैसे अगर आप देखो यहाँ पर रिक्वेस्ट इंटरवेंशन का आपको ऑप्शन दिख रहा है। So as soon as someone request the intervention, it appears in the live chat and one can contact to this candidate, right? So इस चीज को हम लोगों ने ऑलरेडी अगर आप देखें तो यहाँ पर हम लोगों ने बना रखा है, राइट? सो आप देखो रिक्वेस्ट इंटरवेंशन के नीचे हमने एक मैसेज भेजा हुआ है और team will connect with you shortly regarding the details over the mail, right? So यहाँ पर आप देख सकते हो हमने जो मैसेज बना रखा है रिक्वेस्ट इंटरवेंशन के लिए, our team will connect with you shortly, right? So यहाँ से अगर मैं वापस आ जाऊं यहाँ से, तो ये वाला जो हमारा लिंक है ये होगा सीधे इस वाले कार्ड के साथ एक बार, राइट? इस वाले कार्ड के साथ ये लिंक हो जाएगा। इसी तरीके से यहाँ पर भी हमने टॉक टू काउंसलर का ऑप्शन दिया है, so that at any moment of time if anyone want to connect to our counsellor they can easily do that, right? So इस वाले को भी मैं कनेक्ट कर दूंगा क्विकली, यहाँ से लास्ट में आ जाते हैं हम लोग, इसको यहाँ से हम लोग कनेक्ट कर देंगे, राइट? सो ये वाला जो हमारा इंटरवेंशन वाला कार्ड है, now it is connected to this thing also. Talk to counsellor click करेगा अगर कोई भी कैंडिडेट तो वो यहाँ रिडायरेक्ट हो जाएगा, एक तरीके से यहाँ क्लिक करेगा तो भी वो यहाँ पर रिडायरेक्ट हो जाएगा। कोर्सेज अवेलेबल पर क्लिक करेगा तो हमारे पास ये कोर्सेज की लिस्ट है, वहां पर आ जाएगा। और अगर वो किसी एक कोर्स के साथ इंटरेक्ट करता है, लेट्स से वो इस कोर्स के ऊपर क्लिक करता है 14 डेज आइल्स कोर्स के ऊपर, अब आप बहुत ध्यान से देखिएगा, यहां से हम उससे कुछ क्वेश्चंस जो है वो पूछ रहे हैं, बट क्वेश्चंस पूछने से पहले एक ऑटोमेटिकली एक एक्टिविटी होगी, विच इज कि अगर कोई भी पर्सन इस वाले कोर्स के साथ इंटरेक्ट कर रहा है, देखिए अगर कोई भी पर्सन व्हाट्सएप के ऊपर इंटरेक्ट कर रहा है तो उसका व्हाट्सएप नंबर तो होगा ही होगा, है ना। वो व्हाट्सएप नंबर हमारे प्लेटफॉर्म के अंदर भी सेव हो जाएगा फर्दर, क्योंकि अगर हमें उसे कुछ आगे चल के ब्रॉडकास्ट वगैरह करना है तो हम लोग आसानी से कर सके। तो एक तरीके से हमारे पास कॉन्टैक्ट्स भी बनते चले जाएंगे जो भी हमारे व्हाट्सएप ये वाले बॉट के साथ इंटरेक्ट करेगा, राइट। तो हम क्या कर रहे हैं, हम उस नंबर को एक एट्रीब्यूट यहाँ पर प्रोवाइड कर दे रहे हैं। जैसे अगर आप यहाँ पर क्लिक करते हैं, so you have different options, right. इसमें अगर आप देखें तो एक ऑप्शन है सेट एट्रीब्यूट का। सो यहाँ पर एक एट्रीब्यूट असाइन हो जाएगा टू दिस कैंडिडेट, यानी कि उस नंबर को, और उस एट्रीब्यूट का नाम है कोर्स, और उस कोर्स के अंदर जो वैल्यू आएगी वो 14 डेज आइल्स कोर्स आएगी अगर वो पर्सन इसको क्लिक करता है तो। इसी तरीके से अगर वो पर्सन इसको क्लिक करता है 1 मंथ वाले कोर्स को या ग्रूमिंग कोर्स को क्लिक करता है, तो आप क्या देख रहे हो कि जब भी कोर्सेज बदल रहे हैं, सेम कोर्सेज एट्रीब्यूट के अंदर उस नंबर के लिए एक वैल्यू जो है वो असाइन हो जाएगी, दैट इज जो भी वो कोर्स होगा। फाइन। अब ये हम क्यों कर रहे हैं, सो दैट भविष्य में कभी भी हमें अगर एट्रीब्यूट्स के बेसिस पर कोई फिल्टरिंग लगानी है और जो फिल्टर होकर डेटा आई है उसको कोई स्पेसिफिक मैसेज भेजना है तो हम वो आसानी से कर पाए, सो दैट हम डिफरेंशिएट कर पाए कि भाई 14 डेज आइल्स कोर्स एट्रीब्यूट में कितने यूजर्स हैं हमारे पास या कितने नंबर्स हैं, और उसके अकॉर्डिंग अगर हम उन्हें फर्दर कोई यूनिक मैसेज ब्रॉडकास्ट करना चाहते हैं तो वो हम बहुत ही आसानी से कर पाए। This is why we are doing this, right. अब ये जो चीज है ना, ये सामने वाले यूजर को नहीं दिखाई देगी कि कुछ एट्रीब्यूट वगैरह सेट हो रहा है। This is basically internal to us, है ना, और ये एक एट्रीब्यूट जो है वो हम लोग सेटअप कर रहे हैं। तो अगर आप देखें तो फॉर एवरी कोर्स हमने कोर्स एट्रीब्यूट के अंदर उसकी जो वैल्यू है उसको हमने सेलेक्ट कर रखा है। अब ये जो तीन कोर्सेज है ना, जैसे ही इन तीन कोर्सेज से कोई पर्सन यहाँ पर जो आप तीन कोर्सेज देख रहे हो इनसे इंटरेक्ट करता है, we are asking them a question, please share a preferred date when you wish to start. तो डेट हमें पता चल जाएगी यहाँ पर कि when they want to start, right. And यहाँ पर हम लोग डेट के अंदर भी एक जो एट्रीब्यूट है, सो यहाँ पर हम लोग एक डेट एट्रीब्यूट के अंदर जो डेट है उसको कैप्चर कर रहे हैं और यहाँ पर हमने उसको डिफाइन करके डेट फॉर्मेट दे रखा है। इनकेस अगर वो डेट फॉर्मेट सही तरीके से नहीं डालता है तो हम उसको यहाँ पर मेंशन भी कर रहे हैं कि please mention the date in the format this, right. So we are capturing the date over here कि कब वो स्टार्ट करना चाहते हैं। So now we have the information of course, now we have like कि कब आप स्टार्ट करना चाहते हैं, and then as soon as they will enter this will add a tag to the respective number. तो अब उस नंबर के पास दो एट्रीब्यूट्स हो गए एक तरीके से। सो अब उस नंबर को फिल्टर करने के इस चैटबॉट के बेसिस पे हमारे पास दो चीजें हैं, एक तो एट्रीब्यूट हो गया, एक टैग हो गया। सो जो भी कोर्स यहां पर सेलेक्टेड होगा, क्योंकि ये जो कोर्स था इस कोर्स के अंदर ये एक एट्रीब्यूट था ना, इस कोर्स के अंदर हम लोगों ने ये वैल्यू डाल रखी थी, ये वैल्यू डाल रखी थी, ये वैल्यू डाल रखी थी। तो यहां पर क्या हो रहा है कि we are providing each number an additional tag other than the attribute, जिसकी वजह से जो कोर्स इन्होंने सेलेक्ट किया है वो कोर्स एज अ टैग इसमें ऐड हो जाएगा। This is again internal to us, ये सामने वाले बंदे को नहीं दिखाई देगा। तो क्वेश्चन का आंसर करेगा और जो भी उसका कोर्स होगा उसके अकॉर्डिंग उसको टैग लग जाएगा, and then they will be redirected to a counsellor. ठीक है, रिक्वेस्ट इंटरवेंशन के थ्रू एक काउंसलर को रिडायरेक्ट हो जाएंगे, काउंसलर विल बी नोटिफाइड और फिर वो फर्दर कम्युनिकेशन को कैरी फॉरवर्ड कर सकता है। यहां पर similarly for this fourth course, customized course, we have an attribute और उसके बाद जो क्वेश्चन है वो थोड़ा अलग है, मे बी ये कोर्स दूसरा हो। Please share your email address, one of the team will members will connect with you over email to get more details. और यहां पर अगर आप देखो तो ईमेल हम लोग उससे कैप्चर कर रहे हैं, and again after this question they will be redirected to this request intervention वाला मैसेज ओनली। और यहां पर अगर आप देख रहे हैं ये दो मैसेज आपको दिख रहे हैं, बट ये ऐसे भी हो सकता है कि इस वाले को मैं डिलीट कर दूं और इसको भी घुमा के मैं यहां पर ले आऊं, that is the same thing, right. So I believe आपको क्लियरिटी हो गई होगी कि ये जो फ्लोज हैं ये किस तरीके से काम करते हैं और कितने इंटरेस्टिंग तरीकों से based on different different interactions we can actually start our flow. तो यहां पर मैंने एक बहुत ही कॉमन सा एग्जाम्पल लिया हुआ है। According to your requirement you can create different types of flows which will work on automated basis for you. I believe बहुत सारी चीजें आपको क्लियर हो गई होंगी। इस पर्टिकुलर वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then, good bye.